तो ये हमारा चूड़ा और हरे मटर का नाश्ता बनके तैयार है। इस नाश्ते के लिए हमने लगभग 100 ग्राम के आसपास चूड़ा और 100 ग्राम के आसपास हरा मटर लिया है, वो भी देसी मटर है। तो अब हम चूड़े को भिंगा के इसे हम पानी को छाँक के रख लेंगे ताकि चूड़ा हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो सके। तो ये देखिए, हमने भिंगाने के बाद इसे पानी इसका निकाल दिया था, तो ये बिल्कुल अलग-अलग हो गया है। तो अब हम एक फ्राई पैन लेंगे, फ्राई पैन में हम तेल डालेंगे, उसमें दो से तीन हरी मिर्च डालेंगे और खरा जीरा डालेंगे लगभग एक छोटी चम्मच। और इन मिर्च और खरे जीरा को थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे, ज़्यादा नहीं पकाएंगे इसे। तो ये देखिए हमारा हल्के से रोस्ट हो गया है। तो अब हम इसमें हरा मटर डालेंगे। तो ये हमने हरा मटर इसमें डाला है और इसे लगभग तीन से चार मिनट तक बिल्कुल मीडियम टू हाई फ्लेम पे पकाएंगे ताकि इसका जो कच्चापन है मटर का वो निकल जाए। ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी है और बहुत ही कम समय में ये लगभग पाँच से छः मिनट में ये हमारी रेसिपी बनके तैयार हो जाती है। तो ये देखिए हमारा मटर अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, हल्का सा ब्राउन भी हो गया है। तो इसमें अब हम अदरक ऐड करेंगे। अदरक को हमने आधी इंच अदरक के टुकड़े को हमने काट के इसको इसमें डाला है। आप चाहे तो अदरक को घिस के भी इसे डाल सकते हैं इसमें। तो ये देखिए हमारा अदरक भी अच्छे से भुन गया है। तो अब हम इसमें नमक ऐड कर लेंगे। आप अदरक को काट के ही डालेंगे इसमें तो ज़्यादा टेस्ट आएगा। ये जो खाने में जो मुंह में आएगा तो इसका जो थोड़ा वो जो स्वाद लगेगा वो बहुत ही अच्छा लगेगा। तो ये हमारा फाइनली मटर भुन गया है। तो अब हम इसमें आधी चम्मच अजवाइन और कलौंजी, इसे मंगरेला भी बोलते हैं, तो उसे हमने यहाँ पे डाला है लास्ट में। तो ये देखिए हमारा अच्छे से ये मसाला, ये जो मटर है हमारा भुन गया है। तो अब हम इसमें चूड़ा डालेंगे। चूड़ा को पोहा भी बोलते हैं। तो इसे डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ पे फ्लेम को हम लो कर लेंगे, तेज़ हम फ्लेम को यहाँ नहीं रखेंगे, नहीं तो हमारा जो चूड़ा है वो हल्का सा चिपकने लगेगा। तो यहाँ पे फ्लेम को हम लो कर देंगे। तो इसी प्रकार से आप लो फ्लेम पे थोड़ी देर चला लें, उसके बाद मीडियम फ्लेम पे इसे बस एक से दो मिनट पकाएंगे।
तो ये देखिए हमारा पोहा भी अच्छे से भुन गया है। तो अब हम यहाँ पे थोड़ी सी चाट मसाला ऐड करेंगे। मसाले हमने इसमें नहीं डालना है। आप थोड़ी सी चाट मसाला आपको पसंद हो तो डाल दें, ताकि ये थोड़ी सी इसका जो टेस्ट है हल्का सा खट्टापन आ जाए। चाट मसाले वाली जो स्वाद होती है, अन्यथा आप मसाले को डालें ही ना। तो ये हमारा देखिए फाइनली चूड़ा और मटर की रेसिपी बनके तैयार है। तो अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो ये देखिए हमारा कितना खिला खिला बना है ये नाश्ता, और कितनी अच्छी लग रही है। तो आप भी इस रेसिपी को अपने घर पे ज़रूर बनाएं फ्रेंड्स, और हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के बेल आइकन को दबाना ना भूलें, और घंटी के बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि इस तरह की रेसिपी आपको आगे भी मिलती रहे। तब तक के लिए धन्यवाद।
फ्रेंड्स, अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि इसी तरह की रेसिपी आपको आगे भी मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।